लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि शिविक अपने पापा को गले लगाता है और वहीं प्रमोद एक शैतानी हंसी हंसता है और उसकी आंखें चमकने लगती हैं। अब आगे की कहानी दस साल बाद। रात के वक्त एक आदमी चोरी छुपे एक मंदिर में जाता है और वहां के पुजारी जो ध्यान में बैठे होते हैं उनसे कहता है।
पुजारी जी, आखिर कब तक इंतजार करना होगा? वक्त हाथों से फिसलता जा रहा है। ऐसा ना हो कि हमारे हाथों में कुछ बचे ही ना।
पुजारी अपने ध्यान से जागते हुए कहते हैं।
<laughs> तुम चिंता मत करो, बाबा भोलेनाथ सब देख रहे हैं। उनकी आज्ञा के बिना कुछ नहीं हो सकता। और एक बार फिर से दो जानी दुश्मन इस धरती पर आने वाले हैं।
तो आदमी इतना सुनकर वहां से चला जाता है। अगले दिन सुबह सुबह प्रमोद के घर शिविक और शुभ दोनों भाई कॉलेज जाने के लिए रेडी हो रहे होते हैं और उसके बाद शिविक कार चलाकर कॉलेज जा रहा होता है कि रास्ते में एक लड़की उसकी कार के सामने आ जाती है, जिस वजह से शिविक बहुत तेज से कार में ब्रेक लगाता है और गुस्से में कार से उतरकर लड़की को डांटने लग जाता है। और तभी शिविक पहली बार ईशानवी को देखता है। सुंदर काले बाल, क्यूट सा फेस, ईशानवी को देख शिविक जैसे खो सा जाता है। तभी अचानक होश में आते ही शिविक ईशानवी को कहता है।
ए लड़की, तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? अरे मरना ही था तो किसी और की कार के सामने आ जाती। न जाने कहां कहां से आ जाते हैं। हाँ, अरे भाई छोड़ो ना, चलो कॉलेज के लिए लेट हो रहे हैं।
शुभ शिविक को कार में बैठने को कहता ही है कि तभी शिविक देखता है कि ईशानवी के हाथों में एक छोटा सा पपी था, जिसको बचाने के लिए वो कार के सामने आ गई थी। ये देख शिविक ईशानवी से माफी मांगने ही वाला था कि तभी ईशानवी कहती है, दिखाई तो तुम्हें नहीं दे रहा था, तुम अमीर बाप के बिगड़े लड़के ऐसे ही होते हो। अगर मैं बीच में नहीं आती तो तुम इस नन्ही सी जान को कुचल कर ही चले जाते, तुम्हें क्या फर्क पड़ता।
सॉरी, मुझे लगा तुम जानबूझकर मेरी कार के सामने आई हो। भाई को माफ करना। और भाई आप चलो, हम लेट हो रहे हैं।
ईशानवी उस छोटे डॉग को लेकर वहां से चली जाती है और शुभ और शिविक दोनों कार से अपने कॉलेज आ जाते हैं। शिविक कॉलेज में खोया खोया सा होता है और कुछ देर बाद ही उनकी क्लास स्टार्ट हो जाती है और शिविक देखता है कि वही लड़की उसके ही कॉलेज में आ गई है। शिविक मन ही मन बहुत खुश होता है और ईशानवी क्लास के अंदर आ रही होती है कि उसको कुछ अजीब सी आवाज सुनाई देती है, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आता। ईशानवी को क्लास में आता देख शुभ उसके पास जाने लगता है और कहता है।
तुम यहाँ तक चली आई मेरे भाई को डांटने के लिए?
शुभ ऐसा कहते हुए ईशानवी के पास आ जाता है। तभी ईशानवी शुभ को धक्का दे देती है और शुभ दूर जाकर गिरता है। ये देख शिविक भागकर आता है और शुभ गुस्से में कहता है,
पागल हो क्या? दिमाग खराब है इस लड़की का।
तभी शिविक आकर शुभ को उठाकर कहता है।
Thank you.
भाई आप ये क्या कर रहे हो? इसने मुझे धक्का दिया और आप इसको थैंक यू कह रहे हो।
तभी शुभ देखता है कि जहां वो खड़ा था वहां फैन गिरा हुआ है। अगर सही समय पे ईशानवी शुभ को धक्का नहीं देती तो शुभ को चोट लग सकती थी। इस पर ईशानवी कहती है, मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारे भाई के पीछे पीछे घूमने में। मैं यहाँ क्लास लेने आई हूँ और अगर आज मैंने तुम्हें धक्का नहीं दिया होता तो आज की क्लास तुम नहीं ले पाते। ऐसा कहकर ईशानवी अपनी सीट पे जाकर बैठ जाती है और सभी लोग ईशानवी को देख रहे होते हैं। उसके बाद क्लास स्टार्ट हो जाती है और क्लास खत्म होने के बाद ईशानवी क्लास से निकलकर घर जाने लगती है। तभी शुभ पीछे से आता है और ईशानवी से कहता है,
सॉरी, मैंने तुम्हें गलत समझ लिया। तुमने तो मुझे बचा लिया, वरना मुझे चोट लग सकती थी।
कोई बात नहीं, तुम्हें सॉरी बोलने की जरूरत नहीं है। ऐसा कहकर ईशानवी वहां से जाने लगती है। तब शुभ कहता है,
अरे रुको तो सही, अब तो हम दोस्त हैं, तो क्या मैं तुम्हें घर छोड़ दूं?
हम कब दोस्त बने? मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं हूँ।
उसमें कौन सी बड़ी बात है, मेरा नाम शुभ है और जो सुबह मिले थे वो मेरे भाई शिविक हैं। लो अब बन गए दोस्त।
नहीं, मैं ऐसे दोस्त नहीं बनती हूँ। ऐसा कहकर ईशानवी अपने घर की तरफ पैदल ही निकल जाती है और आगे बस स्टैंड से बस ले लेती है और चली जाती है। शुभ भी अपनी कार से ईशानवी का पीछा करने लगता है। ईशानवी एक सुनसान सी जगह पर बस से उतर जाती है। शुभ कार से थोड़ा दूर खड़ा होकर ईशानवी को देख रहा होता है, क्योंकि शुभ ईशानवी को पसंद करने लगा था। और देखते ही देखते ईशानवी शुभ की आंखों के सामने से गायब हो जाती है। ये देख शुभ कार से उतरकर ईशानवी को ढूंढने लगता है। तभी अचानक ही शुभ को अजीब से किसी के रेंगने की आवाज आती है। ये देख शुभ डर जाता है और तभी शुभ के पीछे ईशानवी खड़ी होती है और कहती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
तुम अचानक कहाँ गायब हो गई थी और तुम रात के वक्त इस जंगल में क्या कर रही हो?
तुम क्या मेरा पीछा कर रहे हो? इतने में ईशानवी के पास डॉग्स के बच्चे आ जाते हैं और ईशानवी कहती है, मैं यहाँ इनके लिए आती हूँ, इनको खाना खिलाने के लिए। अब ये देख शुभ वहां से अपनी कार की तरफ आकर कार में बैठ जाता है और कार स्टार्ट करने लगता है, लेकिन कार आगे की तरफ चलती ही नहीं है। शुभ बहुत कोशिश करता है लेकिन उसकी कार आगे नहीं जा रही होती है। इस पर शुभ कहता है,
अब इस कार को क्या हो गया है?
तभी उसके कार के बोनट पे एक काला विशाल सांप फन मार के बैठा हुआ था। उस विशाल सांप ने उसकी पूरी कार को लपेट रखा था। ये देख शुभ जल्दी से अपनी कार से उतरकर भागने लगता है, लेकिन वो विशाल सांप उसको पकड़ लेता है और उसे लपेट लेता है। तब शुभ जोरों से चीखता है,
छोड़ दो मुझे, जाने दो, कोई बचाओ मुझे।
सांप शुभ को निगलने ही वाला होता है कि तभी वहां ईशानवी आ जाती है, जो पास में पड़े पत्थर उठाकर सांप को मारने लगती है, जिससे सांप शुभ को फेंक देता है। इससे शुभ को थोड़ी बहुत चोट भी लग जाती है।
और फिर सांप ईशानवी के पीछे आने लगता है। सांप ईशानवी पे भी हमला करता है और ईशानवी सांप से बचने के लिए साइड हो जाती है, लेकिन पैर फिसलने की वजह से उसके हाथ में चोट लग जाती है। तभी वो शुभ से कह, शुभ जल्दी से जाओ और कार स्टार्ट करो। शुभ तुरंत ही कार में चला जाता है और कार स्टार्ट कर लेता है। इतने में ही ईशानवी की आंखें लाल होकर चमकती हैं और वो सांप वहीं जम जाता है। इतने में ईशानवी वहां से भागकर शुभ की कार में बैठ जाती है और शुभ कार को जल्दी से भगा लेता है और अपने घर पर ही लाकर रोकता है, जहां शिविक और प्रमोद दोनों होते हैं। और प्रमोद शुभ की चोट देखकर गुस्से में कहता है,
ये सब क्या हुआ? किसकी हिम्मत हुई तुम्हें हाथ लगाने की? बताओ मुझे।
पापा, कुछ नहीं हुआ, जरा सी चोट है। वो तो अच्छा हुआ ईशानवी वहां थी, इसने ही मुझे आज दो बार बचाया है।
Thank you बेटा, तुम्हें भी चोट लगी है, लेकिन वो था कौन?
अंकल वो एक विशाल सांप था।
क्या सांप?
प्रमोद बिना कुछ बोले ही वहां से चला जाता है। तब शिविक कहता है,
चलो मैं तुम दोनों को दवा लगा दूं, खून बह रहा है।
ऐसा कहकर शिविक पहले शुभ को और फिर जैसे ही ईशानवी को दवा लगाने के लिए उसका हाथ छूता है, उसको कुछ दिखाई देता है, जैसे शिविक को कोई लड़की चाकू मार रही है, जिसकी गर्दन पे एक टैटू बना हुआ है। इतने में ही ईशानवी कहती है, मैं अपने आप लगा लूंगी। वहीं दूसरी तरफ एक गुफा में एक तांत्रिक कुछ पूजा कर रहा होता है कि तभी उसके पास एक आदमी आता है जो कहता है,
आज फिर वो मेरे हाथों से मरते मरते बचे। अगर जल्दी उसको मारा नहीं गया तो हमारी मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। हमें उसे मारना ही होगा। तुम चिंता मत करो, उसकी मौत का टाइम आने ही वाला है। वो अपनी मौत के नजदीक है।
वहीं रात के वक्त शिविक अपने रूम में सोया हुआ था कि तभी उसको बीन की आवाज सुनाई देने लगती है और शिविक को बेचैनी होने लगती है। शिविक नींद से जागता है और पीछे की खिड़की से जंगल की तरफ भाग जाता है और अचानक ही वो बीन की आवाज काफी तेज हो जाती है और शिविक अपना सर पकड़कर जमीन पर बैठ जाता है। तभी एक तेज लाल रोशनी होती है। आखिर ये सब शिविक के साथ क्या हो रहा है? ईशानवी की लाल आंखों से वो सांप क्यों रुक गया? आखिर कौन है ईशानवी? क्या है उस तेज लाल रोशनी का राज? जानने के लिए हमारे चैनल Anim Stories को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.